नमस्कार दोस्तों, I S पर आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वीडियो पर हम बात करेंगे role of female freedom fighter in Indian independence movement. Last year एक क्वेश्चन पूछा गया था, रखमाबाई कौन थे? तो ऐसा ऑफबीट क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा सकता है, इसलिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो दो भाग में आएगा, एक फर्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट वीडियो पर और भी बहुत सारा पर्सनालिटी के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो फर्स्ट है रानी लक्ष्मीबाई ऑफ झांसी। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, तो इनका समयकाल था 1828 से लेकर 1858 तक। इनका ओरिजिनल नाम था मणिकर्णिका तांबे। तो आप लोग बताइए मणिकर्णिका घाट कहाँ पर है? देखिए, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत डलहौजी के द्वारा झांसी एनएस किया गया था। 1858 में रानी लक्ष्मीबाई और तांतिया टोपे ब्रिटिश फोर्स के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गए थे और इनका मौत कहाँ पर हुआ था? ग्वालियर पर। और आईएनए के अंदर था रानी झांसी रेजिमेंट। नेक्स्ट है aruna asaf ali. तो aruna asaf ali का समयकाल था 1909 से लेकर 1996 तक। इनका हस्बैंड था आसफ अली। तो आसफ अली थे Congress leader. Civil disobedience movement के दौरान इनको जेल भेजा गया था। quit india movement के दौरान जब गांधी जी समेत सीनियर लीडर अरेस्ट हो गए थे तब इन्होंने कमान संभाला और ग्वालियर टैंक से ट्राई कलर होस्ट किए थे। तो इनके द्वारा एक मंथली जर्नल पब्लिश किया जाता था इनकलाब। नेक्स्ट है बेगम सफिया अब्दुल वाजिद। तो बेगम सफिया अब्दुल वाजिद रिच मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते थे। इन्होंने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया। तो बेगम सफिया अब्दुल वाजिद गवर्नमेंट लेक्चरर थे। इनको quit india movement के दौरान जॉब से निकाला गया था क्योंकि quit india movement में बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर रहे थे बेगम सफिया अब्दुल वाजिद। नेक्स्ट है मैडम भिकाजी कामा। तो मैडम भिकाजी कामा भारत में बहुत फेमस है। पहले तो मुंबई पर रहते थे, बाद में लंदन शिफ्ट हो गए थे और बहुत हद तक इंस्पायर थे दादा भाई नौरोजी और श्यामाजी कृष्ण वर्मा से। यूके और फ्रांस में भारत में हुए अत्याचार के बारे में अवेयरनेस स्प्रेड किए। तो वंदे मातरम जर्नल पब्लिश किया जाता था इनके द्वारा और बहुत सारा पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन रन किया जाता था, जैसे कि free India society, Paris Indian society. तो फर्स्ट नेशनल फ्लैग होस्ट किया गया था 1907 में जर्मनी के अंदर स्टुटगार्ट में इनके द्वारा। तो तब फ्लैग था ऐसा। नेक्स्ट देखिए सरोजिनी नायडू। तो सरोजिनी नायडू का समयकाल था 1879 से लेकर 1949 तक। सरोजिनी नायडू का पॉलिटिकल मेंटर कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। तो ध्यान में रखिएगा, गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी और सरोजिनी नायडू दोनों का पॉलिटिकल मेंटर है। लगभग सारे प्रोग्राम गांधी जी के द्वारा जो अरेंज किया गया था, पार्टिसिपेट किया गया था सरोजिनी नायडू के द्वारा, इंक्लूडिंग दांडी मार्च। तो सरोजिनी नायडू थे first Indian women president of Indian National Congress. Session कौन सा था? सेशन था 1925 कानपुर सेशन। तो जब पूछा जाएगा फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट तब होगा एनी बेसेंट। कौन सा सेशन? कलकत्ता सेशन 1917। जब पूछा जाएगा फर्स्ट इंडियन वोमेन तब होगा सरोजिनी नायडू। ठीक है, और सरोजिनी नायडू को कहा जाता था? सर कोकिला। ठीक है, देखिए सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। तो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पे गांधी जी के साथ इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था। तो सरोजिनी नायडू थे First women to become governor in independent India. स्वाधीन भारत में फर्स्ट वोमेन गवर्नर थे सरोजिनी नायडू। तो इनका बेटी था पद्मजा नायडू। तो पद्मजा नायडू को अरेस्ट किया गया था quit india movement के दौरान। नेक्स्ट है ज्योतिर्मयी गांगुली। तो ज्योतिर्मयी गांगुली गवर्नमेंट जॉब में थे, तो इन्होंने रिजाइन किया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के दौरान। तो बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट और quit india movement में। तो इन्होंने बेसिकली 1945 में आईएनए सोल्जर को रिलीज करने के लिए डिमांड किया, बट जब प्रोटेस्ट चल रहा था तब इनको गोली मार दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है रानी गाइडिंगलू। तो रानी गाइडिंगलू थे Naga spiritual and political leader. तो इनके द्वारा लॉन्च किया गया था हेरा का कल्ट। तो हेरा का कल्ट क्या है? ओल्ड नागा प्रैक्टिस, बेसिकली ये एक गोरिल्ला वॉरफेयर है। तो ब्रिटिशर्स तब मणिपुर और नागालैंड एरिया पर ब्रिटिशर्स का दबदबा बहुत ज़्यादा था, तो इन्होंने गोरिल्ला वॉरफेयर टेक्निक मतलब कि हेरा का कल्ट लॉन्च किया ब्रिटिशर्स को वहाँ से हटाने के लिए। तो इनको अरेस्ट किया गया था 1932 में जब इनका उम्र था 16 साल। तो इनको लगभग 14 साल तक जेल में रखा गया था। तो जब भारत स्वाधीन हो गया था तब इनको छोड़ दिया गया था और जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इनको रानी टाइटल दिया गया था। नेक्स्ट है दुर्गाबाई देशमुख। तो दुर्गाबाई देशमुख का समयकाल था 1909 से लेकर 1981 तक। तो दुर्गाबाई देशमुख बचपन में ही स्कूल छोड़ दिए थे क्योंकि स्कूल में इंग्लिश लैंग्वेज थोपा जा रहा था। तो इन्होंने बालिका हिंदी पाठशाला स्टार्ट किया कहाँ पर? राजा मंदुराई पर। तो आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते थे दुर्गाबाई देशमुख। तो ग्रेजुएशन के बाद इन्होंने वकालती किया कहाँ पर? मद्रास हाईकोर्ट पर। तो सॉल्ट सत्याग्रह के समय इनको जेल भेजा गया था। तो इन्होंने मद्रास महिला सभा for welfare of women found किए थे, ठीक है, और मेंबर थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के। नेक्स्ट है कस्तूरबा गांधी। तो कस्तूरबा गांधी गांधी जी के वाइफ थे। इन्होंने लगभग गांधी जी के द्वारा जितने भी प्रोग्राम अरेंज किया गया था सब में ही पार्टिसिपेट किए थे। तो चंपारण और बरसात सत्याग्रह में भी पार्टिसिपेट किया और उनका जेल भेजा गया था quit india movement के दौरान। तो quit india movement के दौरान जब आगा खान पैलेस पर थे पूना के अंदर, तब इनका देहांत हो गया था, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। ये एंड ऑफ this video, मिलता है नेक्स्ट।